पुतिन ने पांचवें टर्म की शपथ ले ली है और शपथ लेने के साथ ही उन्होंने यह भी कह दिया है कि यूक्रेन पर लड़ा गया युद्ध वो जायज़ था। तो अगर नाटो की बात करें तो नाटो एक तरीके से पूरी तरीके से रशिया को घेर चुका है। इस बात को पुतिन ने बहुत बार दोहराया है कि वो न्यूक्लियर यूज़ कर सकते हैं इस युद्ध को जीतने के लिए। वहीं यूएस ने इकसठ बिलियन डॉलर की मिलिट्री एड की मदद कर दी है, जिससे कि यूक्रेन काउंटर ऑफेंसिव को अपने तेज कर सके। तीसरा विश्व युद्ध तो छिड़ेगा, लेकिन रशिया का डर भी कहीं से जायज़ प्रतीत होता है। हिटलर का पतन भी तभी शुरू होता है जब वो यूएसएसआर पे हमला कर देता है। नमस्कार, विश्व में घटनाक्रम बहुत तेज़ी से बदल रहे हैं। इजराइल ने रफा पे हमला करने की ठान ली है, उसने हमास की संधि को भी ठुकरा दिया है और उसे अब अपने बंधकों की भी चिंता नहीं रही है। ये बहुत बड़े खतरे की घंटी हो सकती है, एक रीजनल युद्ध में ये बात बदल सकती है। लेकिन आज हम चर्चा करेंगे रशिया और पुतिन की। पुतिन ने पांचवें टर्म की शपथ ले ली है और शपथ लेने के साथ ही उन्होंने यह भी कह दिया है कि यूक्रेन पर लड़ा गया युद्ध वो जायज़ था, वो उनका हिस्सा है और उसे जीत कर रहेंगे। पुतिन ने जब शपथ ली तो वेस्टर्न कंट्रीज़ ने उसमें आने से मना कर दिया। यहाँ से पता लगता है कि जो डिवीज़न है वो और बड़ी होती जा रही है, क्लैरिटी होती जा रही है उसमें कि वेस्टर्न कंट्रीज़ और रशिया अब दो अलग अलग पूरे तरीके से धड़ों में बढ़ चुके हैं। और ये इतने बढ़ चुके हैं कि इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि रशिया ने ये तक कह दिया है कि नॉन स्ट्रेटजिक न्यूक्लियर वेपन को वो यूज़ कर सकता है युद्ध के मैदान में। उसकी ड्रिलिंग शुरू कर दी है, उसकी ड्रिलिंग उसने बेलारूस में कर भी ली है। नॉन स्ट्रेटजिक वेपन वो वेपन होते हैं जिनसे थोड़ा डैमेज करके युद्ध को जीता जा सकता है। उसका मकसद ये नहीं होता कि शहरों को नेस्त नाबूद कर दिया जाए, जैसा कि हिरोशिमा और नागासाकी में हुआ था। तो टैक्टिकल वेपन है, इसको यूज़ करके युद्ध जीतना चाहते हैं और इस बात को पुतिन ने बहुत बार दोहराया है कि वो न्यूक्लियर यूज़ कर सकते हैं इस युद्ध को जीतने के लिए। तो भविष्य में कुछ भी हो सकता है, हम नहीं कह सकते। वहीं पर इसका कारण है वेस्टर्न पावर का बार बार उनको उकसाना। दोनों उकसा रहे हैं, वो चाहते हैं कि यूक्रेन मेरा है, रशिया का कहना है, वहीं पर वेस्टर्न पावर का कहना है कि ये इलीगल कब्जा है। तो डेविड कैमरून ने जाकर कह दिया कि जो ब्रिटेन ने हथियार दिए हैं उसको वो यूज़ कर सकता है युद्ध के मैदान में। इस बात से भी रशिया को चिढ़ हो गई। इमैनुअल मैक्रोन का कहना है कि यूक्रेन को जीतना पॉसिबल ही नहीं है रशिया के लिए, इम्पॉसिबल है, पुतिन झूठ बोल रहे हैं। वहीं यूएस ने इकसठ बिलियन डॉलर की मिलिट्री एड की मदद कर दी है, जिससे कि यूक्रेन काउंटर ऑफेंसिव को अपने तेज कर सके। उसमें समय लगेगा, 2024 में नहीं हो पाएगा, इतना पैसा लगा के भी हथियार बनाने मुश्किल होते हैं, तो 2025 तक वो काउंटर ऑफेंसिव करेगा। लेकिन क्या इतना समय पुतिन देंगे? क्या इतना समय है यूक्रेन के पास? क्या nuclear weapons से इस युद्ध को तुरंत खत्म किया जा सकता है? सब कुछ भविष्य की गोद में है। तो हम जो समझेंगे आज कि आखिर जो पुतिन का वर्ल्ड ऑर्डर है, जिसको वो रशिया का न्यू वर्ल्ड ऑर्डर कहते हैं, विश्व के लिए एक नया ऑर्डर देखते हैं जो कि वेस्टर्न इन्फ्लुएंस से अलग होगा, वो क्या है, उसके पीछे जो ऐतिहासिक मंशा है वो क्या है, जो रशियन लोग हैं वो क्यों पुतिन के पीछे हैं। हम ये तो नहीं कह सकते कि पूरी तरीके से पीछे हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि बहुत बड़े बड़े वहाँ पर विद्रोह हो रहे हों। तो कुछ तो ऐसा पुतिन करते हैं, तो उन सारी चीज़ों को देखेंगे। और जो एक खतरा पुतिन कहते हैं कि रशिया को एग्जिस्टेंस का खतरा है, वो बच नहीं सकता, उसके ऊपर हमला किया जाएगा, वो क्या जायज़ है। तो अगर नाटो की बात करें तो नाटो एक तरीके से पूरी तरीके से रशिया को घेर चुका है और नाटो का मतलब है यूएस लेड मिलिट्री अलायंस। तो यूएस लेड मिलिट्री अलायंस अगर चाहे तो रशिया पर हमला करने में पूरे तरीके से काबिल है। तीसरा विश्व युद्ध तो छिड़ेगा, लेकिन रशिया का डर भी कहीं से जायज़ प्रतीत होता है। तो रशिया की अगर बात करें या पुतिन की बात करें तो रामधारी सिंह दिनकर राष्ट्रकवि ने कहा था कुरुक्षेत्र जो कविता है उनकी कि और समर तो और भी अपवाद है, चाहता कोई नहीं इसको मगर जूझना पड़ता लेकिन सबको, शत्रु आ जाए जब द्वार पर ललकारता। तो पुतिन को लगता है कि शत्रु द्वार पर आ गया है ललकारता हुआ, अब उसे युद्ध लड़ना पड़ेगा, इसीलिए उसने यूक्रेन के साथ युद्ध किया और इसीलिए वो किसी भी हद तक जा सकता है। तो पुतिन के जो शुरुआत होती है वो 1999 में होती है। बोरिस येल्त्सिन का प्रेसिडेंट का कार्यकाल था, उसमें वो प्राइम मिनिस्टर बनते हैं। बोरिस येल्त्सिन उसके बाद रिज़ाइन कर देते हैं और पुतिन को एक्टिंग प्रेसिडेंट बना दिया जाता है 1999 में। और आज 25 साल होने वाले हैं। पूरे रशिया की जो पॉलिसी पिछले 25 साल से चल रही है वो पुतिन के अकॉर्डिंग चल रही है। पुतिन का जो वर्ल्ड व्यू है वही रशिया का वर्ल्ड व्यू हो गया है। जो पुतिन की सोच है वही वहाँ के लोगों की सोच हो गई है। तो पुतिन की आखिर सोच है क्या? पुतिन जो वर्ल्ड ऑर्डर बनाना चाहते हैं वो किस बेस पर बनाना चाहते हैं? पुतिन अपने आप को पीटर द ग्रेट समझते हैं, जो कि 18वीं शताब्दी में रशिया का ज़ार था, जिसने बहुत सारे हिस्से पर अच्छी तरीके से रशिया की कब्जा कर लिया था, पूरा स्टेबलाइज कर दिया था एम्पायर को। इस एम्पायर में लिथुआनिया, लैटविया, एस्टोनिया, यूक्रेन ये सब पार्ट है। और रशिया का यही कहना है ये ऐतिहासिक तौर पर हमारा है, ये कल्चरली हमारा है। इस चीज़ को साबित करने के लिए वो नेशनलिज्म की दुहाई देता है, कल्चरली हिस्टोरिकली इन बातों की बात करता है, लैंग्वेज की बात करता है। रशिया का कहना है कि यूक्रेन और रशिया की एक ही लैंग्वेज है, हम दोनों भाई हैं। और यहाँ तक कि जो कीव है वही असली कैपिटल है, जो एंशिएंट रूस है उसकी कैपिटल कीव है, उसे हमें चाहिए, उसके बिना हम अधूरे हैं। इसके ऊपर पूरा बहुत बड़ा आर्टिकल पुतिन ने खुद लिखा था 2021 में, उसके बाद ही वो युद्ध की शुरुआत करते हैं। तो एक तो नैरेटिव ये दिया जाता है कि कल्चरली हिस्टोरिकली हम सब एक हैं। दूसरा नैरेटिव दिया जाता है नेशनलिज्म का, कि किस तरीके से हमने अपने हीरोइज्म के द्वारा तमाम आतंकी हमले कह सकते हैं, या आतंकी तो कहना जायज़ नहीं रहेगा, तमाम जो हमले किए गए हमारे ऊपर, जो फॉरेन ताकतों के द्वारा पिछले हज़ार साल में किए गए उन सब का हमने मुकाबला किया है। तो पुतिन का कहना है कि जब बतू खान जो कि गेंगिस खान के पोते थे, जब उसने हमला किया तो उसका भी हमने बहुत अच्छे से मुकाबला किया, अपने कल्चर को हमने बचाए रखा। वहीं पर जब 19वीं शताब्दी के शुरुआत में नेपोलियन बोनापार्ट ने हमला किया, वहाँ भी नेपोलियन की हार होती है, नेपोलियन का पतन होता है। तो हम में बहुत ताकत है, हम किसी भी बड़े शत्रु को हरा सकते हैं। और जो सबसे लास्ट एग्जाम्पल है वो है हिटलर का। हिटलर का पतन भी तभी शुरू होता है जब वो यूएसएसआर पे हमला कर देता है। यूएसएसआर यानी कि रशिया का मौसम ऐसा है जब वहाँ सर्दियाँ पड़ती हैं तो फिर खाना नहीं मिलता और सर्दी के कारण वहाँ पर सेनाएं जाकर दफन हो जाती हैं। यही जर्मनी के साथ हुआ, यहीं से हिटलर का पतन शुरू होता है। तो ये दूसरा नैरेटिव है पुतिन का कि नेशनलिज्म है, नेशनलिज्म के द्वारा हमें अपने कल्चर को बचाए रखना है और जो वेस्टर्न पावर है इसे तबाह करना चाहती है। इसीलिए पुतिन यहाँ तक यूएसएसआर के दौरान जो कम्युनिस्ट रूल था उस कम्युनिस्ट गवर्नमेंट के भी खिलाफ है। उस पूरे जो 90 साल का दशक कह सकते हैं, 80 साल का, उसके भी पुतिन खिलाफ है। उसका कहना है वहाँ पर कल्चर का बहुत नुकसान हुआ और कल्चर के प्रति पुतिन का अलग ही मोह है। पुतिन का कहना है कि जो मॉस्को है वो थर्ड रोम है। थर्ड रोम का मतलब कि जो पहला रोम था वो जब रोमन एम्पायर था उस वक्त था, तब क्रिश्चियनिटी बहुत बड़े स्तर पर फैली। उसके बाद जब Roman empire, western Roman empire का विघटन होता है तो ईस्टर्न रोमन एम्पायर खड़ा होता है, बाइजेंटाइन एम्पायर जिसे कहा जाता है। उसकी जो कैपिटल थी वो कॉन्स्टेंटाइन पोल थी, जो कि प्रेजेंट में टर्की में इस्तानबुल है। वहाँ पर सेकंड रोम बनता है। और उसके बाद जब ओटोमन तुर्क ने उसे जीत लिया कॉन्स्टेंटाइन पोल को, तो कैपिटल शिफ्ट हो जाती है मॉस्को में। तो मॉस्को उसका कहना है कि थर्ड रोम है, और वह भी क्रिश्चियनिटी के उस पार्ट के लिए जिसको ग्रीक ऑर्थोडॉक्स चर्च कहा जाता है या ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स चर्च कहा जाता है, जो कि पुतिन के हिसाब से प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ क्रिश्चियनिटी है। ये पोप वाली क्रिश्चियनिटी को नहीं मानते जो कि रोमन कैथोलिक है, जो वेटिकन सिटी से रूल करती है। पोप वाली क्रिश्चियनिटी का ईस्टर्न यूरोप और रशिया पर कोई प्रभाव नहीं है, यहाँ पर क्रिश्चियनिटी दूसरी है। तो जो ईस्टर्न ग्रीक चर्च है, जो ऑर्थोडॉक्स चर्च है, जो उनका पोप कह सकते हैं एक तरीके से, वो टर्की की एक चर्च है ऐतिहासिक, वहाँ पर बैठते हैं, जिसका नाम बार्थोलोमीव है। तो इनके थोड़े से नाम कठिन है क्योंकि ये ईस्टर्न चर्च वाले हैं। तो इसी प्रकार से ये जो ग्रीक ऑर्थोडॉक्स चर्च रशिया में है उसके पैट्रियार्क हैं, क्रिल है इस वक्त प्रेजेंटली, यही वहाँ पर पुतिन को शपथ समारोह में भी मिलते हैं। तो पुतिन का जो वर्ल्ड ऑर्डर है, जो रशिया के लिए सोचता है, वो तीन बेसिस पे सोचता है। एक तो कि वो ईस्टर्न क्रिश्चियनिटी का वो पूरा गढ़ है, यानी कि उस पूरे एरिया में किसी का स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस रहेगा तो मेरा रहेगा, वेस्टर्न पावर का नहीं रहेगा, रशिया की पहली जिद है। दूसरा, उसे अपने आसपास कोई दुश्मन नहीं चाहिए, नाटो नहीं चाहिए, नाटो को हटाना चाहता है। तीसरा, वो वेस्टर्न पावर्स को ही हटाना चाहता है। उसका मानना है कि यूएस बहुत नया खिलाड़ी है, सदियों से तो हम राज कर रहे थे और इस पूरे एरिया में हमारा राज चलेगा और यूएस का कोई रोल नहीं होना चाहता, यूएस को ख़त्म करना चाहता है।
तो इस तरीके से वो अपनी जनता को, अपने आप को एक बहुत बड़े ग्रेट लीडर के रूप में और रशिया को ग्लोबल लीडर बनाना चाहता है। तो बात करेंगे इकोनॉमिक सैंक्शन से क्या फ़र्क पड़ा रशिया के ऊपर। तो इकोनॉमिक सैंक्शन ना होती तो कहा जाता कि रशिया यहाँ पर पहुँचता या यहाँ पर पहुँचता, लेकिन रशिया का कहना है कि इससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, मेरी इकॉनमी अब भी चल रही है क्योंकि मेरा जो मेन काम है वो एक्सपोर्ट ऑफ ऑयल और नेचुरल गैस है, वो मेरा पूरा चल रहा है। भले यूरोप ने लेना बंद कर दिया, उनकी तो उतनी आबादी भी नहीं है, मैं तो चाइना और इंडिया को दे रहा हूँ और मेरे पास लगभग उतना फंड आ रहा है कि मैं अपने इस पूरे जो प्रोजेक्ट है उसको चला सकूँ। और उसी के साथ इकोनॉमिक कंडीशन उसकी ठीक है, उसके पास अच्छा खासा पॉलिटिकल बैकअप भी है, कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स हैं जो कि यूएसएसआर से जो देश आज़ाद हुए थे उनका एक संगठन है, नौ देश हैं इसमें, ये रशिया के साथ हैं। पूरे विश्व के स्तर पर देखें तो काफ़ी सारा ऐसा हिस्सा है जो रशिया के प्रो है। अगर भारत जैसे देशों को भी देख लें तो वो भी न्यूट्रल वाली कैटेगरी में आते हैं, कोई रशिया के दुश्मन नहीं है। तो देखिए तो पूरे तरीके से विश्व बहुत बड़े हिस्सों में बढ़ता जा रहा है और धीरे धीरे ऐसा लग रहा है कि जो वेस्टर्न पावर है वो रिसीड करती जा रही है, इसलिए खतरे में पूरा विश्व है क्योंकि वो अपनी पावर को जाने नहीं देंगी। रशिया बिना लिए मानेगा नहीं। और जो रशिया की एक्सिस बन रही है, रशिया, चाइना, ईरान, और हो सकता है उसमें आने वाले फ्यूचर में अगर इंडिया चला जाए, जो कि पॉसिबल नहीं है क्योंकि इंडिया हमेशा ही मिडल पाथ पे चलना पसंद करेगा, तो रशिया के पास पूरा सपोर्ट है। तो रशिया के पास एक आइडियोलॉजिकल डॉक्ट्रीन है, नेशनलिज्म है, क्रिश्चियनिटी वाला उसके पास एक एंगल है, रिलीजियस एंगल है, फंड है, इकॉनमी है उसकी ठीक ठाक, और इसलिए जो पुतिन का कहना है कि वो न्यूक्लियर वेपन यूज़ कर सकता है, यूक्रेन को अपने में मिला लेगा, तो उसकी पॉसिबिलिटी को रूल आउट नहीं किया जा सकता। तो इसी के साथ दोस्तों फिर मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में। धन्यवाद।